एक आर्मी का हेलीकॉप्टर North Kashmir के गुरेज सेक्टर में क्रैश हो गया। आर्मी का चीता हेलीकॉप्टर, जिसके बारे में बताया ये जा रहा है कि एक बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान जिनकी तबीयत खराब थी उन्हें पिक करने के लिए जा रहा था, लाइन ऑफ कंट्रोल के नज़दीक North Kashmir के गुरेज सेक्टर में चॉपर क्रैश कर गया। हालांकि क्रैश किस वजह से हुआ ये इन्फॉर्मेशन इमीडिएटली नहीं आई, लेकिन अभी यही असर्टन किया जा रहा है और प्रीलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन में यही निकल कर आ रहा है कि चांसेस हैं कि ये हेलीकॉप्टर ड्रिफ्ट अवे हो गया वेदर कंडीशंस की वजह से। इसके साथ साथ में जो चॉपर क्रैश हुआ है, एग्जैक्ट जगह का नाम गुरेज सेक्टर में गुजरा नाला बताया जा रहा है, जो कि North Kashmir के बांडीपोरा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, जहां पर ये क्रैश हुआ। क्रैश होने के बाद इमीडिएटली रेस्क्यू टीम्स को डिप्लॉय किया गया ताकि जो पायलट थे और को पायलट थे उन्हें रेस्क्यू किया जा सके। एयर रिकनाइसेंस टीम्स भी चल रही थी, सर्वाइवर्स को ढूंढने की कोशिश की जा रही थी। और अभी रिसेंट जो खबर पहुंच रही है उसमें यही बताया जा रहा है कि पायलट और को पायलट को इवैक्यूएट कर लिया गया। उनकी कंडीशन इस समय क्रिटिकल बताई जा रही है और उन्हें 92 आर्मी हॉस्पिटल में ट्रीट किया जा रहा है। अभी भी कोई कैजुअलिटीज़ को लेकर फिगर सामने नहीं आया है और क्या कॉज एक्चुअल में बना इस क्रैश का वो भी असर्टन किया जा रहा है। लेकिन इस पूरे इंसिडेंट को लेकर अभी तक सब डिविजनल मजिस्ट्रेट गुरेज ने एक ही स्टेटमेंट दिया है, जिसमें ये कहा है उन्होंने कि हम डिटेल्स मालूम करने की कोशिश कर रहे हैं। चॉपर क्रैशेस अक्सर एक बहुत ही कॉमन अकरेंस है, लेकिन अक्सर जब चॉपर क्रैशेस की डिटेल्स मालूम की जाती हैं तो मालूम यही चलता है कि वेदर कंडीशंस जो है वो एक बहुत ही डेट्रीमेंटल साबित होता है इन सभी क्रैशेस में और उसी की वजह से मोस्टली क्रैशेस होते हैं। लेकिन अक्सर जो है चांसेस लोगों के रिकवरी के ऐसे क्रैश के बाद बहुत कम होते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी क्योंकि पायलट और को पायलट को लेकर ये कहा जा रहा है कि उन्हें रेस्क्यू कर लिया गया है, उनका ट्रीटमेंट चल रहा है, उम्मीद यही कि दोनों जो हैं वो इस हादसे को सर्वाइव कर लें।